chikankari kurti मुझे लगता है ये एक वो वर्सेटाइल पीस है जिसे हम पता नहीं कितनी तरह से स्टाइल कर सकते हैं। इसे हम पार्टी वेयर लुक भी दे सकते हैं, कैजुअल लुक दे सकते हैं। तो आज के वीडियो में मेरे पास ये अनारकली chikankari kurti थी जिसे मैंने मल्टीपल तरीके से स्टाइल किया है। इसे मैंने कैजुअल लुक भी दिया है, पार्टी वेयर लुक भी दिया है। आपको कौन सा लुक अच्छा लगेगा वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। ये कुर्ती तो मैंने ऑफलाइन ख़रीदी थी, अगर आपके पास कोई ऑलरेडी है आप उसे ये वाले स्टाइल ट्राई कर सकते हैं उस कुर्ती के साथ। नहीं है तो मैं आपको कोई ऑनलाइन कुर्ती अगर मुझे मिली सिमिलर तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। फर्स्ट लुक में मैंने इसे बहुत ही सिंपल तरीके से स्टाइल किया है। इस कुर्ती की जो लेंथ है that is full length, पर जो इसकी मैंने लाइनिंग ली हुई है वो नी लेंथ तक है। तो इसमें मैंने अंदर जो पहना है वो वाइट कलर की लेगिंग्स पहनी है जो उतनी विजिबल नहीं है। अगर नहीं पहनेंगी तो लेग्स क्लियरली दिखते हैं। फर्स्ट मैंने सोचा कि इसको थोड़ा वेस्टर्न लुक देते हैं, पर इस वाली कुर्ती में विदाउट वेयरिंग लेगिंग्स वो अच्छा नहीं दिख रहा था, तो इसलिए मैंने अंदर लेगिंग्स पहने हैं। इसमें मैंने बस बाल खुले रखे हैं, ये बड़े बड़े से स्टोन वाले इयररिंग्स पहन लिए हैं, ब्रेसलेट पहना है एंड पंप्स के साथ में स्टाइल किया है जो ग्रे कलर की थोड़ी थोड़ी हील्स हैं इसमें। ओवरऑल ये लुक मुझे बहुत ही simple and easy to carry लगा।
इस लुक में मैंने इसे इस बनारसी मरून कलर के दुपट्टे के साथ में स्टाइल किया है। ये गोल्ड लुक वाला नेकलेस पहना है। अगर आप मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं तो आपने इस नेकलेस को पहने हुए मुझे पता नहीं कितनी बार देखा होगा। साड़ीज़ के साथ मैं इसे बहुत बार स्टाइल कर चुकी हूँ, बहुत बार पहना है। कॉकटेल रिंग पहनी है और वैसे ही वाले मैचिंग बैंगल्स पहने हैं एंड पैरों में मैंने पंप्स को चेंज करके फ्लैट जूतीज पहनी है। तो इन सारी चीज़ों ने ना इस white kurti में एक कलर एलिमेंट ऐड कर दिया है। ये एक ऐसा लुक है जिसे आप किसी छोटी मोटी पार्टी में इजीली कैरी कर सकते हैं। इस बार मैंने बनारसी ही मजेंटा कलर का दुपट्टा लिया है, उसको मैंने प्लीट्स बना के एक शोल्डर पे डाला है और दूसरी साइड में उसे बैंगल के साथ टाई कर लिया है। बड़े बड़े गोल्ड कलर की ही झुमकी पहनी है और गोल्डन ही बैंगल्स पहने हैं, सेम जूतीज पहनी है, that's it. ये लुक भी किसी छोटी मोटी पार्टी के लिए एकदम अप्रोप्रिएट है, बहुत ही क्लासी और बहुत ही स्टाइलिश लगेगा अगर आप इस लुक को कैरी करते हैं तो। और सिंस हमने दुपट्टे को इस बार प्लीट्स बनाई हैं तो कंफर्टेबल भी ज़्यादा रहेगा।
ये लुक एकदम इंडो वेस्टर्न और कैजुअल लुक है। ये प्रिंटेड ब्लैक कलर का दुपट्टा था मेरे पास जिसे मैंने अनइवन करके नेक के अराउंड पहना है। उसके ऊपर से ब्लैक कलर की बेल्ट के साथ स्टाइल किया है एंड जिसके कॉर्नर्स थी उनको वापस से लेकर मैंने बेल्ट में ही टक इन कर लिया है। तो ये बहुत ही कैजुअल सा एंड सिंपल सा लुक है जो बहुत ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है and it's very very comfortable. इस ट्रेडिशनल कुर्ती को इस लुक ने इंडो वेस्टर्न लुक दिया है। ब्लैक कलर की ही इसमें मैंने बेलीज पहनी है। सो ओवरऑल ये बहुत ही कंफर्टेबल स्टाइलिश लुक है। इसमें मैंने ब्लैक कलर के ही थोड़े लंबे लंबे से स्टोन्स वाले इयररिंग्स पहने हैं, हाई पॉनिटेल बनाई है, that's it.
ये वो ट्रेडिशनल लुक है जो तुम्हारे पड़ोस वाली वो जो आंटी है ना, तुम्हें वेस्टर्न कपड़ों में देख के जज करती रहती हैं, तुम्हारे संस्कारों पे उंगली उठाती हैं। इसमें देखकर तो वो भी तुम्हें कहने पर मजबूर हो जाएंगी कि देखो ना लड़की कितनी संस्कारी है। <laughs> वेल, ये तो मजाक था, पर ये जो लुक है ये प्रॉपर ट्रेडिशनल है। सेम दुपट्टे को मैंने एकदम ट्रेडिशनल वे में स्टाइल किया है। एक हाथ में सिल्वर के बैंगल्स पहने हैं, जूतीज पहनी है, पॉनीटेल बनाई है और ट्रेडिशनल से इयररिंग्स पहने हैं। ये बहुत ही कैजुअल, बहुत सिंपल लुक है। आपको किसी के घर जाना है, किसी बुआ के, किसी रिलेटिव के आपके आपको घर जाना है and you want to wear traditional, तो ये लुक वहाँ पे इजीली कैरी किया जा सकता है। मेरे पास ये हैंड पेंटेड दुपट्टा था जो मैंने किसी एग्जीबिशन से लिया था when I was in Gurgaon, और तब से ऐसे ही रखा हुआ है। तो ये मुझे लगा इसको एकदम डिफरेंट लुक देगा। हैंड पेंटेड दुपट्टा है, बहुत ही स्टाइलिश लग रहा है, इसमें कई सारे कलर्स भी हैं और इसमें मैंने मजेंटा कलर का दुपट्टा है, मजेंटा है ये, एडी का नेकलेस पहना है, सेम उसके मैचिंग इयररिंग्स पहने हैं, बैंगल्स एंड कॉकटेल रिंग पहनी है, फ्लैट जूतीज के साथ स्टाइल किया है। ओवरऑल ये भी किसी हल्के फुल्के फंक्शन में बहुत अच्छा लगेगा।
जैसे
अभी समर्स आने वाले हैं और समर्स में पसीना इतना आता रहता है, ओवर ड्रेस होने का मन नहीं करता है। कोई हल्का फुल्का फंक्शन है, किसी के घर जाना है या कोई पूजा फंक्शन है तो उसमें इजीली कैरी किया जा सकता है। इस लुक में मेरे पास ये बांधनी ब्लू कलर का दुपट्टा था जिसमें लाइट एंड थोड़ा सा डार्क ब्लू का कॉम्बिनेशन है जो बहुत ही प्यारा लग रहा है इसके साथ। इसके साथ में मैंने ये बड़े बड़े 92.5 सिल्वर की इयररिंग्स पहने हैं और एडी के बैंगल्स इसके साथ मैच कर रहे थे वो पहने हैं। फ्लैट जूती जो पहनी हुई थी वही पहना हुआ है। ओवरऑल ये भी मुझे कैजुअल सा सिंपल सा लुक लगा, बहुत ही कंफर्टेबल है। इयररिंग्स बड़े तो दिख रहे हैं साइज में but they are very comfortable. 92.5 silver जो होता है वो बहुत ही लाइट वेटेड रहता है, कानों में बिल्कुल हैवी फील नहीं होता है। सो, इसलिए बड़े हैं तो स्टाइलिश लग रहे हैं एंड वेरी कंफर्टेबल ऑल्सो। इस लुक में ये एक और दुपट्टा था ब्लू कलर में जिसमें ब्लू एंड वाइट का पैटर्न है। ये शिफॉन का दुपट्टा है, बहुत लाइट वेटेड, इसमें एक लेस लगी है वाइट कलर की ही चारों तरफ और ये बहुत ही लाइट वेटेड, बहुत कंफर्टेबल है। इसको मैंने थोड़े डिफरेंट तरीके से कैरी किया है। Instead of back side front से लेके मैंने इसे बैंगल में टाई कर लिया है। ये वाले हैवी से इयररिंग्स पहने हैं। ओवरऑल ये भी बहुत कंफर्टेबल लुक था। नेक्स्ट ये मेरे पास एक श्रग है जो अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो आपने मुझे पता नहीं कितनी बार इसको स्टाइल करते हुए देखा होगा। तो ये श्रग मेरे एक लिबास का, मेरे पास कुर्ती होती थी फुल लेंथ की मरून कलर की, तो ये उसके ऊपर ये वाली जैकेट थी। ये जैकेट तब से रखी हुई थी और अब मैं इसको इतनी बार स्टाइल कर रही हूँ। इसका कलर्स जो है ना वो ऐसे कलर्स हैं जो बहुत सारे कलर्स को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, बट वाइट is something जो सारे ही कलर्स को कॉम्प्लीमेंट करेगा। तो इसके ऊपर ये जैकेट बहुत अच्छी लग रही है, बहुत स्टाइलिश लग रही है। इसमें मैंने ऑक्सीडाइज्ड जो है चोकर पहना है, उसी के मैचिंग इयररिंग्स पहने हैं, ऑक्सीडाइज्ड बैंगल्स पहनी है जो स्टैक करके, फ्लैट जूतीज पहनी हुई है, बालों को खुला रखा है एंड ओवरऑल ये बहुत ही कंफर्टेबल इंडो वेस्टर्न सा बहुत ही स्टाइलिश लुक लगा जो बहुत ही इजी टू कैरी है और इस chikankari kurti को इसने एकदम ही डिफरेंट लुक दिया है।
नेक्स्ट लुक जो है ये मेरी डब्ल्यू फॉर वुमेन की जैकेट है जो मैंने काफ़ी टाइम पहले ली थी। ये इसके ऊपर बहुत अच्छी लग रही है। ये off white colour and black colour का है। इसके ये इसका जो डिज़ाइन है मुझे बहुत अच्छा लगता है।
इसमें मैंने
इयररिंग्स तो पहन के रखे हैं सेम, लेकिन जो चोकर था उसको निकाल दिया क्योंकि इस जैकेट का पैटर्न डिफरेंट है, नेक में कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। जो ऑक्सीडाइज बैंगल्स पहने हुए थे वही वाले पहने हुए हैं। जूतीज ना पहन के मैंने इसमें ये ग्रे कलर्स के पंप, ग्रे कलर के पंप्स पहने हैं जो बहुत अच्छे लग रहे हैं इसके साथ, कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं इस कलर को। ओवरऑल ये भी बहुत ही कैजुअल सा और स्टाइलिश लुक मुझे लगा। नेक्स्ट लुक है ये मेरे पास एक चिकनकारी दुपट्टा था, किसी एक मेरे पास प्रॉपर सूट सेट है पटियाला सलवार के साथ, ये उसका दुपट्टा है और ये इसके साथ बहुत ही प्यारा लग रहा है, एकदम ट्रेडिशनल वाला जो मैंने आपको पीछे एक लुक दिखाया था ना, एकदम प्रॉपर ट्रेडिशनल वो होता है ना, एक feminine urge to look that traditional girl, ये वैसा वाला लुक है। जूतीज ही पहनी हुई है इसमें मैंने और ये बड़े बड़े से ऑक्सीडाइज्ड इयररिंग्स पहने हैं। ये I think मैंने यस अमेज़न से लिए थे। इनमें थोड़ा पर्ल की डिटेलिंग है नीचे जो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं ओवरऑल इस लुक के साथ। बहुत ही सिंपल कंफर्टेबल सा लुक है। सेम ऑक्सीडाइज्ड बैंगल्स पहने हुए हैं। ओवरऑल ये लुक मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। ये वाला लुक बाकी के लुक से एकदम डिफरेंट है। इसमें मैंने प्रॉपर इंडो वेस्टर्न लुक रखा है। ये मेरे पास एक जैकेट थी डेनिम की जो बहुत अच्छी लग रही है, स्लीवलेस जैकेट है और इसमें मैंने हुप इयररिंग्स पहने हैं, हाफ अपडू बनाया है। ग्रे कलर के ही जो मेरे पंप्स हैं वो वाले स्टाइल किए हैं। बहुत ही कंफर्टेबल लुक है ये, बहुत स्टाइलिश एंड बाकी का बाकी के सारे लुक से एकदम डिफरेंट है। अगर आपको कंफर्टेबल फील करना है ट्रेडिशनल के साथ आपको कुछ वेस्टर्न वाइब चाहिए तो आप ये वाला लुक कैरी कर सकते हैं and it's very very comfortable, बहुत ही अच्छा लग रहा है और इस chikankari kurti को इसने डिफरेंट लुक दिया है। Next is again that look जो हम हल्का फुल्का कहीं ड्रेसअप होना चाहते हैं ना, ओवर ड्रेस नहीं लगना चाहते हैं। ये मेरे पास ऑर्गेन्जा दुपट्टा रखा था काफ़ी टाइम से। ये स्काई ब्लू कलर का, इसका कलर मुझे इतना प्यारा लगता है। इसके ऊपर ये गोल्ड एंड वाइट थ्रेड की डिटेलिंग है जो बहुत सुंदर लग रही है। कट आउट टाइप का डिजाइन है इसके बॉर्डर्स पर, चारों तरफ वैसा वाला डिजाइन दिया गया है वो है। इसमें मैंने ये इयररिंग्स पहने हैं जो ये एडी के गोल्ड कलर के राउंड राउंड डिजाइन वाले इयररिंग्स हैं। पंप्स पहने हैं सेम ग्रे कलर के। एक हाथ में इंस्टेड ऑफ बैंगल्स अब मैंने ब्रेसलेट पहना है। ओवरऑल ये भी वो वाला लुक है जब आपको लगता है ना कहीं ये ओवर ड्रेस तो नहीं हो गई हूँ मैं किसी फंक्शन के लिए या किसी पूजा फंक्शन के लिए, जहाँ आपको ट्रेडिशनल दिखना है, बहुत ही हल्का फुल्का आपको रेडी होना है, ओवर ड्रेस नहीं लगना है, बट आपको स्टाइलिश भी दिखना है कि हाँ आपने थोड़े तो एफर्ट्स किए हैं रेडी होने में। ये वो वाला लुक है। नेक्स्ट ये वाले लुक को देख के स्पेशली ये नेकलेस जो है मुझे वो महारानी वाली वाइब्स आती हैं। ये नेकलेस इस वाले सेट, इस वाली कुर्ती के साथ इतना ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा था जो मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। ये बहुत ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है, हैवी प्रॉपर महारानी वाला ये नेकलेस है। एंड दुपट्टे को, सेम दुपट्टे को मैंने डिफरेंट तरीके से इसको स्टाइल किया है। कॉकटेल जो रिंग है वो पहनी है क्योंकि ऑलरेडी नेकलेस इतना हैवी है ना कि मैं बैंगल्स वगैरह पहन रही तो वो ओवर लग रहा था।
इयरिंग्स भी बहुत छोटे छोटे स्टड्स पहने हैं। सेम मैंने ग्रे वाले पंप्स पहने हुए हैं। तो ये वाला लुक मुझे बाकी के लुक से बहुत ही डिफरेंट और स्टाइलिश लगा। ये नेकलेस ने इस लुक को ओवरऑल चेंज कर दिया है एंड ये दुपट्टा कैरी करने का स्टाइल भी मुझे अच्छा लगा। नेक्स्ट अगेन ये एक और हैंड पेंटेड दुपट्टा है। ये कॉटन फैब्रिक में है, वो थोड़ा सिल्क में था। इसको मैंने उससे थोड़ा डिफरेंट तरीके से लिया है क्योंकि ये कॉटन का है तो इसका फ्लो काफ़ी अलग है, एकदम वो खड़ा खड़ा हार्ड हार्ड दुपट्टा नहीं है। तो मैंने एक साइड में इसे शोल्डर पे डाला है, दूसरी साइड में इसे मैंने अपने हाथ पे ही टाई कर लिया है। इस बार मैंने कोई बैंगल नहीं पहनी है। ये पर्ल का एंड मरून कलर का इसमें डिज़ाइन है, ये वाला मैंने नेकलेस पहना है। सेम उसके मैचिंग इयररिंग्स पहने हैं और ग्रे पंप्स के साथ ही इसको स्टाइल किया है। ये भी किसी हल्के फुल्के फंक्शन के लिए बहुत अच्छा रहता है। हाई पॉनीटेल बनाई है जो समर्स में एकदम परफेक्ट है क्योंकि खुले बालों में बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। So overall I love this look. ये एक मेरे पास गुजराती स्टाइल का ब्लाउज है, ये जो फ्रंट से भी इसका बोट नेक है एंड बैक साइड से भी इसका बोट नेक है। तो इस ब्लाउज को मैंने पहना है, इसके जो बटन्स हैं, हुक्स हैं, वो बैक साइड में हैं। इसको मैंने एक तरह से जैकेट का लुक दिया है और ये इसके ऊपर बहुत अच्छा लग रहा था, जो मैंने बिल्कुल भी इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था। जूतीस बहुत अच्छे से मैच कर रही हैं, इसमें जूती पहनी हुई है और इसका लुक ही इसमें चेंज हो गया। ऐसा लग रहा है कि ये योक का डिज़ाइन है, ये अलग से ऐसा ब्लाउज नहीं पहना है। हाई पॉनीटेल बनाई है, ये बड़े बड़े से इयररिंग्स पहने हैं एंड बैंगल्स पहने हैं। नेक्स्ट ही मेरे पास एक और गुजराती स्टाइल की मिरर वर्क की जैकेट रखी हुई थी एंड ये मैंने इसके ऊपर पहनी है। ऑक्सीडाइज्ड बैंगल्स ही स्टैक किए हुए हैं और कानों में बड़े बड़े ऑक्सीडाइज्ड इयररिंग्स पहने हैं जिनमें मिरर वर्क है। क्योंकि जैकेट में इसमें मिरर वर्क था तो मैंने इयररिंग्स भी वैसे मैच करके मिरर वर्क वाले पहने हैं। जूती ही पहनी हुई है जो जिसका जूती का वर्क इस जैकेट से बहुत अच्छे से मैच कर रहा है। तो ये भी कैजुअल सा बहुत ही कंफर्टेबल सा अच्छा लुक लगा मुझे एंड वेरी कंफर्टेबल। इसमें मैंने कॉकटेल रिंग ऑक्सीडाइज रिंग पहनी हुई है। एक हाथ में मैंने दो बैंगल्स पहने हैं, दूसरे साइड में कोई बैंगल नहीं पहने, इसलिए मैंने वो रिंग पहन लिया। तो ओवरऑल ये भी लुक काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल और कैजुअल सा लुक है और इस जैकेट से इसमें थोड़ा सा गुजराती टच आ जाता है। नेक्स्ट ये मरून कलर का एक और मेरे पास रेड कलर का, रेड मरून टाइप का इसका कलर है। एक और बांधनी दुपट्टा रखा था, इसको मैंने एक शोल्डर पे पहना है। नेक में मैंने पर्ल का एंड ग्रीन डिटेलिंग का एक चोकर है जो आपने मुझे पहले भी स्टाइल करते हुए देखा होगा। जूती ही पहनी हुई है, कॉकटेल रिंग पहनी है और इसी के मैचिंग मैंने इयररिंग्स पहने हैं। और ये क्योंकि इसमें नेक में थोड़ा सा हल्का सा डीप डिज़ाइन है तो ये इसमें बहुत अच्छे से चोकर इसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा है इस कुर्ती के डिज़ाइन को। इस लुक में मैंने इसी दुपट्टे को बहुत ट्रेडिशनल तरीके से लिए है, फ्लैट जूतीज पहनी है, ऑक्सीडाइज्ड जिसमें थोड़ी सी मरून डिटेलिंग है, झुमकी पहनी है और ऑक्सीडाइज्ड रिंग पहनी है। That's it. तो I was searching similar kurti online, तो अमेज़न पर मुझे सेम कुर्ती नज़र आई, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं या कोई आपकी सजेशन है, do let me know write in the comment section. और इन सारे लुक्स में से आपको कौन सा लुक सबसे ज़्यादा अच्छा लगा वो मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much. मैं मिलती हूँ ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।